Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज का वीडियो होने वाला है मेरे चैनल का सबसे ज़्यादा यूनिक वीडियो। फर्स्ट टाइम कोई एक ऐसा वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ जो कि मुझे भी बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है। इस बार मैंने परचेजिंग की है एक waxpowder जो कि काफ़ी डिफरेंट है एंड बहुत ही यूनिक सा आइडिया लगा है मुझे। इंस्टाग्राम पे जो है मैंने इनकी काफ़ी रील्स देखी है, तो वहाँ पे एक गर्ल जो है अपने हाथों पे waxpowder लगाती है एंड जस्ट उसे रिमूव करती है वेट क्लोथ से। बहुत ही ईजिली जो है उसके हेयर्स रिमूव हो जाते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग लगा मुझे, लगा ऐसा प्रोडक्ट अगर हमें मिल जाए तो हमारे जो लाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाए, बार बार जो है पार्लर में जाने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। तो इसीलिए मैंने फाइनली परचेज़ कर लिया है gharshop से ये वाला waxpowder। ये देखिए कुछ इस तरह की पैकेजिंग के साथ में रिसीव होता है एंड इसे लिया है मैंने ट्रिपल नाइन में। तो गाइज़ ये प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद कैसा रहता है ये मेरे लिए भी सरप्राइजिंग होगा, क्योंकि मैंने भी इस तरह के प्रोडक्ट्स कभी यूज़ नहीं किए हैं। अगर इसका रिजल्ट अच्छा हुआ तो बहुत ही अच्छा रहेगा हम सबके लिए, क्योंकि वैसे भी कोविड चल रहा है तो हम लोग बाहर नहीं जा सकते, वैक्सिंग नहीं करवा सकते एंड कुछ इस तरह का प्रोडक्ट अगर हमें मिल जाए जो कि पेनलेस हो तो बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाएगा। सो गाइज वैसे तो ये प्रोडक्ट जो है मेरी फ्रेंड ने यूज़ किया हुआ है, उसे तो इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा लगा है। मैं पर आपके साथ में शेयर करूंगी मेरा ऑनेस्ट रिव्यू। अगर ये अच्छा हुआ तो मैं आपके साथ में वही बताऊंगी, अगर इसमें मुझे कुछ भी कमी लगी तो वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। तो कुछ इस तरह के जो है प्लास्टिक कंटेनर के साथ में आपको मिल जाता है। इसके ऊपर मेंशन है हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है एंड ये मिला है मुझे मोगरा के फ्रेगनेंस के साथ में। नेट वेट जो इसके ऊपर लिखा हुआ है वो है हंड्रेड ग्राम। अब देखते हैं यूज़ करने के बाद कैसा रहता है।
गाइज़ ये मिलता है आपको gharshop handmade and organic powder, waxpowder, जो कि कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आपको रिसीव होने वाला है। इसके ऊपर मेंशन है stress free hair removal powder and net weight जो है इसका हंड्रेड ग्राम्स है। सो गाइज़ ये सूटेबल है for all skin type, made from natural ingredients, कोई भी हार्श केमिकल इसके अंदर नहीं है, क्रुएल्टी फ्री है, पैराबेन फ्री है एंड बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड सपल बनाता है। इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं वो है राइस फ्लावर, मुल्तानी मिट्टी, orange peel, B S powder. So guys इसके बेनिफिट्स हैं, ये है painless, easy to use, no hard hair growth, pocket friendly है, यूनिसेक्स है, तो आप इसे ईजिली यूज़ कर सकते हो। सो गाइज़ अब मैं बताती हूँ आपको इसे यूज़ कैसे करना है। एक बाउल ले लेना है, स्पून, गुलाब जल एंड ब्रश ले लेना, जिससे आप इसे ईजिली यूज़ कर पाओ। So guys remove your all jewellery before applying this paste. इससे जो है एक पैच टेस्ट आपको ज़रूर करना है ताकि आपको अच्छे से आइडिया हो जाए कि ये आपकी स्किन पे कोई भी इरिटेशन या कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, और इसे जो है आपको अपने फेस पे यूज़ नहीं करना है। सो गाइज़ मैंने ली है टू स्पून ये पाउडर एंड गुलाब जल से ये पेस्ट बना रही हूँ एंड कुछ इस तरह से आपको ये पेस्ट बनाना है। कंसिस्टेंसी जो होनी चाहिए वो कुछ इस तरह की होनी चाहिए, फ्लोई फ्लोई होना चाहिए, जिससे आप इसे ईजिली अपनी स्किन पे with the help of brush लगा सको।
सो गाइस, जैसा कि आप देख ही सकते हो अभी मेरे हाथों पे हो रखी है फुल ग्रोथ एंड आपको अच्छे से जो है मेरे हेयर्स भी शो हो रहे होंगे। अब मैं अप्लाई करती हूँ इसके ऊपर पेस्ट।
सो गाइज़ ये देखिए मैं ब्रश से कुछ इस तरीके से जो है ये पूरा पेस्ट लगाने वाली हूँ अपने हाथों पे, बहुत ही अच्छे से लगा लूँगी। आप इसे स्पून से लगा सकते हो, आइसक्रीम स्टिक से भी लगा सकते हो। आपको इसे इवनली अपने हाथों पे लगाना है, पैरों पे लगा सकते हो। फेस पे मैं इसे रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि फेस पे हमें नहीं लगानी चाहिए कुछ इस तरह के पाउडर्स। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है मैंने दोनों ही हाथों में ये पेस्ट लगाना स्टार्ट कर दिया है। एक हाथ मेरा फिनिश हो गया है, ये है मेरा दूसरा हाथ एंड यहाँ पे मैं लगा रही हूँ पेस्ट। एंड अगर आप देख सकते हो यहाँ पे एक मुझे मोल है, मस्सा है, उसके ऊपर जो है काफ़ी सारे बाल आपको दिख रहे होंगे। एंड मैं दोनों ही हाथों पे काफ़ी अच्छे से इस पेस्ट को लगा दूँगी। बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट आपको नहीं लगाना है। 15 मिनट्स के लिए इसे छोड़ देते हैं ड्राई होने के लिए। एंड ये देखिए गाइस 15 मिनट्स हो चुके हैं, मेरे हाथ अच्छे से ड्राई हो गए हैं, पाउडर बहुत ही अच्छे से ड्राई हो गया, वाइट वाइट हो गया पूरा पाउडर। अब हमें इसे रिमूव करना है। एंड मैंने बहुत ही थिन सी लेयर लगाई थी, बहुत ज़्यादा थिक पेस्ट नहीं लगाया था। आपको इसे रिमूव कैसे करना है वो भी मैं बता देती हूँ। एक वेट टाल लेना है एंड उससे आपको इसे हल्के हल्के से रब करके जो है इसे क्लीन करना है, साफ़ करना है, जैसा कि आप देख सकते हो मैं इस टाइम कर रही हूँ। एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी कि इस पाउडर के बारे में, इसकी जो स्मेल है ना वो मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी। स्मेल थोड़ी और भी अच्छी हो सकती थी पर स्मेल मुझे पसंद नहीं आई। वैसे इसके ऊपर जो है मेंशन भी है कि this organic waxpowder does not have any toxic fragrance और chemicals, making it perfect to use your skin. मतलब इसके अंदर कोई भी जो है ना फ्रेगनेंस यूज़ नहीं किया इन लोगों ने, ताकि इसकी जो है ऑथेंटिसिटी जो है ख़राब ना हो। एंड ये गाइस सच में वर्क करता है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। मैं बहुत ही सॉफ्टली इसे रब कर रही हूँ एंड मेरे जो हेयर्स हैं वो बहुत आराम से निकल रहे हैं, बिल्कुल भी पेन नहीं हो रहा है। मुझे ये पाउडर सच में काफ़ी अच्छा लगा, it really works and बिल्कुल पेन नहीं हो रहा है। सबसे अच्छी बात है, जब भी हमें कहीं जल्दी में जाना होता है तो बहुत दिक्कत होती है।
सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हो मैं इसे रब कर रही हूँ, काफ़ी अच्छे से जो है मेरे हेयर्स निकल रहे हैं, पेन एक परसेंट भी नहीं हो रहा है एंड मेरी स्किन जो है बिल्कुल रेड नहीं हुई। ये देखिए गाइस, काफ़ी अच्छे से जो है मेरी स्किन पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको शो हो रहे होंगे मेरे हेयर्स, क्योंकि यहाँ पे जो है मैंने पाउडर नहीं लगाया था बिल्कुल भी। एंड आप स्किन के कलर में भी थोड़ा सा डिफरेंस देख सकते हो। यहाँ पे मेरे जो हेयर्स हैं वो बिल्कुल गायब हो गए हैं एकदम, बिल्कुल पेन नहीं हुआ एंड बिल्कुल आप जैसा देख सकते हो रेडनेस बिल्कुल भी नहीं है। तो मुझे ये प्रोडक्ट सच में बहुत अच्छा लगा है। एंड इधर की साइड में आपको मेरे जो हेयर है शो हो रहे होंगे, तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। एंड यहाँ पे बात आती है इस वाले मस्से की, मोल की। ये देखिए यहाँ पे आप बाल देख सकते हैं, इसे रिमूव अगर इसने कर दिया तो ये सच में बहुत ही अच्छे से काम करने वाला है।
अब देखते हैं ये रिमूव करता है कि नहीं करता है। तो ये देखिए गाइस, जल्दी जल्दी से जो है मैं इसे रब कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे जो है आपको मेरे हेयर्स दिख रहे होंगे एंड ये पूरा जो हाथ है ना मेरा एकदम क्लीन हो गया है।
सो गाइज़ अब टाइम है प्रोडक्ट के बारे में बात करने का कि इसे यूज़ करने के बाद ये कैसा लगा मुझे। तो गाइज़ आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हो, मैं आपके साथ में अपना ऑनेस्ट रिव्यू ही शेयर करूँगी। अगर ये मुझे अच्छा नहीं लगा है तो मैं आपके साथ में डायरेक्टली बोल दूँगी मुझे अच्छा नहीं लगा है। तो अब मैं आपको सबसे पहले अपने हाथ दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छा लगा है मुझे, रेडनेस बिल्कुल भी नहीं है एंड अभी तक मैंने इसके ऊपर कुछ लगाया भी नहीं है। तो फ्रेंड्स ये देखिए कुछ इस तरह के जो है मेरे हाथ हो गए। अब सारा जो है पाउडर वो अच्छे से सूख गया था, बहुत ही अच्छे से रिमूव करने में मुझे बिल्कुल भी पेन नहीं हुआ एंड आप देख सकते हो मेरे हाथों में कोई भी रेडनेस भी नहीं है। ये देखिए बिल्कुल कोई भी रेडनेस नहीं है। गाइस इतने पोर्शन पे मैंने वो waxpowder लगाया था एंड यहाँ पे अगर कैमरा कैच कर रहा होगा तो यहाँ पे जो है पूरे बाल अभी भी शो हो रहे हैं। ये वाला पार्ट जो है मेरा एकदम क्लीन हो चुका है एंड सच में इसे जस्ट रब करना है वेट क्लोथ से और कुछ भी नहीं करना है। इतने इजीली जो है सारे बाल रिमूव हो गए। वैसे भी कोविड चल रहा है तो बाहर जाना बहुत मुश्किल है एंड मैं तो बहुत टाइम से जो है गई ही नहीं हूँ बाहर। आईब्रोज़ जो है मैंने आज तक नहीं करवाई, ये मेरी नेचुरल आईब्रोज़ है, ऐसी ही रहती है, मैंने कभी कुछ नहीं करवाया। हाँ मुझे अपर लिप्स जो है हमेशा करवानी पड़ती है, आईब्रोज़ मैंने आज तक नहीं करवाई तो आईब्रो की कोई टेंशन भी नहीं है मुझे। सो गाइस जैसे ही आप उसको रब करके निकाल दोगे सारे हेयर्स जो है आपके पता भी नहीं चलेंगे कहाँ चले गए एंड आप इसे वॉश कर लेना एंड कोई भी मॉइस्चराइज़र जो है आप इसके ऊपर लगा सकते हो। मेरे पास क्लोविया का रखा हुआ था तो मैं वही लगा लूँगी। इसके ऊपर जो है आपको मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना पड़ेगा क्योंकि स्किन जो है हल्की सी ड्राई ज़रूर होती है। अच्छी खासी क्वांटिटी में जो है मैं इसके ऊपर पूरा मॉइस्चराइज़र लगा लूँगी। ये देखिए बिल्कुल भी अब ड्राइनेस नहीं लग रही है। और आप भी जानते हो जब भी हम मुल्तानी मिट्टी भी अपने फेस पे लगाते हैं तो ड्राई होती ही है हमारी स्किन, उसके बाद हमें अच्छे से मॉइस्चराइज करना ही पड़ता है अपनी स्किन को। सो गाइज बात करते हैं कंक्लूजन की कि प्रोडक्ट सच में काम करता भी है कि नहीं। तो गाइज ट्रस्ट में ये काम करता है। जितने भी हेयर्स थे मेरे इस लेंथ तक वो सारे जो है रिमूव हो चुके हैं एंड बिल्कुल जब आप उस पर इस तरीके से रब करते हो ना तो बाल कहाँ गायब हो जाते हैं पता भी नहीं चलता है। अच्छे से जो है बाल पूरे तरह से निकल गए। मैं एक बार तो शॉक्ड हो गई थी कि ऐसा भी सच में होता भी है, तो हाँ ये सच में काम करता है। एंड जब भी आप वैक्स करवाते हो तो बहुत पेन होता है, बहुत रेडनेस हो जाती है, स्किन पे इरिटेशन भी हो जाती है एंड किसी किसी को प्रॉब्लम भी हो जाता है, थोड़ा सा जो छोटी छोटी सी जो दाने भी हो जाते हैं। तो इसके बाद मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम अभी तक लगा नहीं, रेडनेस भी आप देख सकते हो नहीं है, ड्राई ज़रूर हुई है तो इसके ऊपर जो है आपको अच्छा सा मॉइस्चराइज़र लगाना ही पड़ेगा। पर ये ज़रूर है कि ये काम ज़रूर करता है। आप इसे अंडर आर्म्स में यूज़ कर सकते हो, फुल हाथ पे, पैरों पे अच्छे से यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स प्लीज़ जब भी आप इसे यूज़ करोगे ना तो एक बार जो है पैच टेस्ट ज़रूर कर लेना, क्योंकि हर किसी की स्किन अलग होती है। आप किस तरीके के स्किन वाले हो, आपको कोई प्रोडक्ट सूट करता भी है कि नहीं करता है, सबकी अलग अलग स्किन होती है। जैसे कि मुझे ये सूट कर गया है, मेरी सेंसिटिव स्किन है तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। कई कई की स्किन जो है ऐसी होती है कि कोई भी प्रोडक्ट उन्हें सूट नहीं करता है। एक पैच टेस्ट ज़रूर करना है आपको ताकि आपके सारे डाउट्स जो है क्लियर हो जाए। मुझे ओवरऑल जो है ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा लगा है। हाँ, ये ज़रूर है कि ट्रिपल नाइन में मैंने इसे परचेज़ किया है। थोड़ा मुझे लगा था कि जब मैंने इसे परचेज़ किया कि हज़ार रुपये का मैं प्रोडक्ट परचेज़ कर रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा महंगा है, पर अब मुझे लग रहा है कि महंगा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों? क्योंकि इतना सारा हंड्रेड ग्राम्स मिलता है सबसे पहली बात तो, एंड आपको बहुत सारा पाउडर यूज़ नहीं करना है। जैसा कि आप भी जानते हो कुछ फाउंडेशन होते हैं जो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं और जब भी हम उसे लगाते हैं तो बहुत ही कम क्वांटिटी में पूरा कवरेज दे देता है। सेम ही इसी के साथ में भी है कि आपको छोटे साइज़ में ज़रूर मिल रहा है पर क्वांटिटी जो है काफ़ी कम लगेगी। ऐसा नहीं है कि आपको पूरे बॉडी पे पोतना है, मतलब आप कम क्वांटिटी से भी इसे लगा सकते हो। अच्छा सा लिक्विडी पेस्ट बनाना एंड बहुत अच्छे से आप इसे लगाना। आप देख सकते हो कैमरा शायद उतना अच्छे से कैच नहीं कर रहा होगा, पर मेरे दोनों हाथों के जो है बाल अच्छे से रिमूव हो गए एंड आप देख सकते हो ये है मेरा मस्सा। अगर शायद मैंने वीडियो शूट में दिखाया होगा, उसमें आया भी होगा, तो यहाँ पे जो मेरे बालों की ग्रोथ थी कुछ इतनी इतनी थी, ये देखिए इतनी इतनी ग्रोथ थी इसके अंदर एंड ये भी जो है पूरी तरह से रिमूव हो गया, ये देखिए। और हो सकता है शायद आपको उसमें दिखेगा कि यहाँ यहाँ जो है इसके ऊपर जो है मेरे काफ़ी ग्रोथ, इतने मोटे मोटे बाल थे तो वो निकल गए हैं। मुझे तो इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा लगा। सो गाइज इसके साथ लगी है मुझे एक छोटी सी प्रॉब्लम। प्रॉब्लम ये लगी है कि इसकी जो फ्रेगनेंस आ रही है, जो अरोमा आ रहा है, वो मुझे उतना पसंद नहीं आया। थोड़ी सी हार्ड सी इसकी स्मेल आ रही है तो स्मेल उतनी अच्छी नहीं लग रही। हो सकता है इन्होंने कोई भी आर्टिफिशियल फ्लेवर जो है इसके अंदर यूज़ नहीं किया है, उसकी वजह से जो है इसकी स्मेल थोड़ी ऐसी है। पर आप गुलाब जल अगर इसके अंदर डालोगे तो अच्छे से कॉम्बिनेशन हो जाएगा, आप इसे ईजिली लगा सकते हो। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हो तो आप इनकी वेबसाइट के थ्रू परचेजिंग कर सकते हो। इनकी वेबसाइट का नाम है घर सोप, तो वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हो। इंस्टाग्राम स्टोर भी है एंड ये है मेरा कूपन कोड, तो अगर आप इसे यूज़ करते हो तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाता है। प्रोडक्ट सच में काफ़ी अच्छा है, एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हो। तो गाइज़ ये था आज का पूरा वीडियो, आई होप आपको पसंद आया होगा। एंड इन केस अगर कोई डाउट भी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना। Thanks for watching my video, bye bye.